आप सभी का Jyotish Urja में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम यहाँ पर बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए फरवरी का पहला सप्ताह किस प्रकार का रहेगा, आज इस वीडियो में ये जानेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं वृश्चिक राशि के लिए।
यहाँ पर आपके लिए एक बात जाननी बहुत ज़रूरी है, जो हमारा दैनिक राशिफल होता है और जो हमारा saptahik Rashifal होता है वो चंद्रमा की गति के ऊपर निर्भर करता है। अगर चंद्रमा अच्छे घरों में होगा, मित्र राशियों के साथ होगा, अच्छे ग्रहों के दृष्टि संबंध में होगा, तो वो दिन हमारे लिए बहुत अच्छे जाते हैं। और अगर वही चंद्रमा किसी बुरे ग्रह के साथ है, किसी मित्र ग्रह के साथ नहीं है, किसी बुरी राशि में बैठा हुआ है, तो ऐसे में वो दिन हमारे लिए संघर्ष वाले हो जाते हैं। तो चंद्रमा की गति और उसका भ्रमण ही ये निर्धारित करता है कि हमारे दिन किस प्रकार के जाएंगे।
एक और दो तारीख को चंद्रमा की स्थिति दूसरे घर में रहेगी। दूसरा घर धन स्थान माना जाता है। चंद्रमा काफ़ी अच्छा प्रभाव यहाँ पर देते हैं, परंतु यहाँ पर चंद्रमा शनि के साथ हैं। शनि के साथ बैठकर चंद्रमा विष दोष का निर्माण करते हैं, जिसकी वजह से उतना अच्छा इफेक्ट नहीं देंगे। धन स्थान में होने के कारण आपको धन से संबंधित कई दिक्कतें हो सकती हैं। आपको यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टमेंट इन दिनों में नहीं करनी है, इस बात का आप खास ध्यान रखें। अगर आप कहीं भी इस समय में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके पैसे फंस सकते हैं। हो सकता है आपको उसका उतना लाभ ना हो जिसकी वजह से आपने पैसे लगाए हैं। तो इस स्थिति को ज़रूर समझें। आपको यहाँ पर अपनी आंखों का ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। आपको आंखों का रोग हो सकता है, अपनी आंखों को डॉक्टर को ज़रूर चेक कराएं, इसे डिले ना करें और घर पर बैठकर इसे अवॉइड बिल्कुल भी ना करें। तीन, चार और पाँच तारीख को चंद्रमा की स्थिति आपके तीसरे घर में रहेगी। तीसरा घर पराक्रम का घर माना जाता है, आपके हौसले का घर माना जाता है। तो यहाँ पर आपका हौसला बरकरार नहीं रहेगा। ऐसे में आपको थोड़ा सा विचार करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति केतु के साथ है। केतु ग्रहण दोष का निर्माण कर रहा है और इसके साथ सूर्य ग्रह भी विराजमान है। सूर्य चंद्रमा के साथ बैठकर चंद्रमा को अस्त कर रहे हैं, केतु भी चंद्रमा को प्रभाव दे रहे हैं। इसकी वजह से चंद्रमा की कंडीशन जो है वो काफ़ी ख़राब है, इसलिए आपकी हेल्थ के इश्यूज़ यहाँ पर रह सकते हैं। आपको हेल्थ के लिए थोड़ा सावधान रहना होगा। चंद्रमा, केतु और सूर्य की सीधी दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर भी पड़ रही है और भाग्य स्थान में राहु ग्रह विराजमान है, जिसकी वजह से आपको दिक्कतें और भी आ सकती हैं, क्योंकि भाग्य का साथ नहीं मिलेगा। और जब भाग्य का साथ नहीं मिलता तो कोई भी काम करें वो पूरा नहीं होता या उसके अच्छे फल नहीं मिलते। भाग्य का साथ होना बहुत ज़रूरी है। कर्म तो ज़रूरी है ही, साथ में भाग्य भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर आपका भाग्य का साथ नहीं मिलेगा, इसलिए थोड़ा सा इंतज़ार करें, कोई भी क्विक डिसीजंस ना लें, जल्दबाजी में फैसले ना करें। तीसरे घर में चंद्रमा की यहाँ पर स्थिति ये दर्शा रही है कि आपके भाई बहनों के साथ आपके रिश्तों में दिक्कत आ सकती है, क्योंकि ख़राब चंद्रमा रिश्तों में भी दिक्कत दे सकते हैं। यहाँ पर केतु और सूर्य का विराजमान होना आप में वाद विवाद पैदा कर सकता है, तकरार पैदा कर सकता है। केतु एक ऐसे ग्रह हैं जिसे हम सेपरेटिव प्लैनेट बोलते हैं। ये जहाँ भी बैठते हैं उससे रिलेटेड कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर देते हैं। तो इसलिए यहाँ पर केतु का होना विद्रोह पैदा भी कर सकता है। आप अपने भाई बहनों के साथ इन दिनों में थोड़ा सा दूरी बनाए रखें। अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है आपके रिश्तों में तनाव ना आए, परंतु अगर आप उनके साथ बहस करेंगे तो आपके रिश्ते यहाँ पर बिगड़ सकते हैं। इसलिए इस बात का खास ध्यान रखें कि इन दिनों में आपको ऐसी बात नहीं करनी है जिससे आपके रिश्ते बिगड़ें। छः और सात तारीख को चंद्रमा की स्थिति चौथे घर में आ जाएगी। चौथा घर चंद्रमा का अपना घर होता है, इसलिए चंद्रमा की स्थिति यहाँ पर अच्छी है और इसके साथ साथ चंद्रमा किसी भी बुरे ग्रह के दृष्टि संबंध में नहीं है। चंद्रमा अच्छा प्रभाव देंगे। चौथा घर सुख स्थान माना जाता है, इसलिए यहाँ पर आपके सुखों में काफ़ी वृद्धि होगी। पीछे जो भी परेशानियाँ आपको घेरे हुए थी उससे आपको मुक्ति का समय है। चंद्रमा की कंडीशन बहुत अच्छी है। आने वाले दिन आपके लिए बेहतर आएंगे। आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, कोई भी यहाँ पर प्लान करेंगे तो आपके प्लान और आपके इन्वेस्टमेंट्स आपको फल देंगी। चौथा घर माँ का घर भी माना जाता है। यहाँ पर बैठे हुए चंद्रमा आपको बहुत अच्छा फल देंगे। आपकी माँ के साथ आपके रिश्ते बहुत मजबूत होंगे, उनकी सेहत अच्छी रहेगी। अगर आप अपनी माँ के साथ बैठकर समय गुजारते हैं तो चंद्रमा और भी मजबूत हो जाएगा। ग्रह तब मजबूत होता है जब आप उसकी कारक वस्तुओं को अच्छा करते हैं, खुश करते हैं या किसी भी तरीके से उनका आप पूजन करते हैं। तो ये स्थितियाँ उपाय के लिए रहती हैं। अगर आप यहाँ पर चंद्रमा का उपाय करने की बजाय माँ के साथ अपने रिश्तों को मजबूत कर लेते हैं तो चंद्रमा बहुत मजबूत हो जाएगा, आपके मन की स्थितियाँ बहुत मजबूत हो जाएंगी। माँ के आशीर्वाद से आप काफ़ी तरक्की करेंगे। चौथे घर से चंद्रमा की सीधी दृष्टि आपके कर्म स्थान पर भी पड़ रही है। दसवां घर कर्म स्थान है और यहाँ पर दृष्टि होने के कारण आपके काम बहुत अच्छे रहेंगे। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में ग्रोथ होने के चांसेस हैं। परंतु कर्म स्थान का जो स्वामी है वो है सूर्य ग्रह और सूर्य केतु के साथ तीसरे घर में विराजमान है। आप यहाँ पर मजबूत स्थिति में रहेंगे क्योंकि केतु जो है वो विद्रोहात्मक ग्रह माना जाता है। विद्रोह करेगा परंतु आप में हौसला बहुत दे देगा। आप बहुत मेहनत करेंगे और मेहनत का आपको फल ज़रूर मिलेगा क्योंकि चंद्रमा की अच्छी दृष्टि यहाँ पर पड़ रही है। इसलिए सूर्य केतु और चंद्रमा का ये योग आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। आप इस समय में खूब मेहनत करें, आपकी मेहनत का फल आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। जो लोग जॉब में हैं उनके लिए भी स्थितियां यहाँ पर उनके फेवर में रहेंगी, उनको भी बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है, वो भी खूब मेहनत करेंगे और मेहनत का अच्छा रिजल्ट पाएंगे। बच्चों के लिए समय काफ़ी बढ़िया रहने वाला है, फोकस और कंसंट्रेशन बनी रहेगी, बच्चों का ध्यान पढ़ाई में लगेगा, सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी। अगर प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भी सही समय है, आप कर सकते हैं। यात्राओं का योग भी बहुत अच्छा है, अगर आप यात्राएं करना चाहते हैं तो इन दो दिनों में कर सकते हैं, आपको इसका लाभ मिलेगा। चलिए आज हमने जाना वृश्चिक राशि के लिए किस प्रकार का रहेगा फरवरी का उनका पहला हफ्ता। आगे आने वाली वीडियोस में अगली राशियों की बात करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में नीचे एक नोटिफिकेशन बेल होता है उसे भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। आपका वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।